असान कुछ भी नहीं है ते मुश्किल भी कुछ नहीं है जद तक मेरी हिम्बत मेरे नाल सी मैं हार बंदननों त्यार नहीं सी आज परोस वाले संगी साती स्टाफ नालता हुंद है पर रिमेंबर आलवेस लड़ाई तो अड़ी अपने ही हुंदी हनेरा साधियां अख़्ा द अच्छ दभीकार है सिरफ यकली मैं फिछे नहीं रैसा कर दिकि मैं पुटियां हुआ कर चाहिए आज कर ऑख्राफ के का मन पसंद शादी, अच्छी जी नौकरी, खुश हाल जिन्दगी. मेरी जिन्दगी जए मेनू सब कुछ मिल लिया, मगर इस दोरान मेरे नल की की होया, आज में तो अनों दसन लिये थे हां. मेरा नाम तबन्ना सोनी, में लुद्याने शेर्टो हां, मेरा बच्पन बहुत ही संघर्शा पर्यासी, मेरे पिताजी इकल्ले कमान वाले सीगे, बहुत ही मेहनत इमानदारी नाल, बड़ी संसकार परीशादी जिन्दिगी जड़ी चाल रही सी. हाथ कई वरी इनना तांग रहना सीगा, वी लून ते चार नाल भी रो ट्यांगा दियाने, साड़े पिताजी मील साइकल चलाके जन्दे सीगे, ताकि सानू वदिया शिक्षा दे सकने. पड़े पड़े मैं बहुत ही नस्दीकी नाले महसूस करन लग गी सी, कि मेरे पिताजी सानू एक खुश हाल जिन्दगी देन ली की नी जीत और मेनत कर रहे थे. और मैं नाल लाल पड़ाना भी चुरू कर दिता. बारवी पास किती, ग्राजुएशन किती, ग्राजुएशन दे नाल लाल भे अपनी जॉब स्टार्ट कर शूगी सी. जो पेली जॉब मेरी लगी, और टाई हेजार इच अज टाइपिस्ट सी गी. उस तो बाद मैं किसी सीमेंट बनान वाली फैक्ट्री विच काम किता, ओथे मैं ऑफिस दा काम संभाल दी सी, मेरी तन ख़वात थीन हजार होई. फिर उस तो बाद मैं एक इंटरनेशनल कंपनीज काम करन लगी, ओथे मैं साल पर काम किता, पर मैं की मैंसूस किता, कि ओथे कुडियानों तरक्की वास्ते समझाता करना पेंदा है. और ताजूब दी गालता दोस्तो ऐए है, वी कुडियान समझाता कर रही हैं सी, आप कर दे कर दे, बैंकिंग दे पेपरां दे त्यारी करन लग गई, और मैं बैंक इस जॉब भी लग गई. मगर इस दुरान बहुत कुछ होया, जो दोस्तों तो अनू दसना बहुत ज़रूरी है. एक प्रेम कहानी मेरी जिंदिकिश पनप चुकी सी, मैंनू किसी सरदार जी नल प्यार होया, पर उनना दे माप्यों नहीं मनने. कारण क्योंकि मैं एक मिदल क्लास फैमिली तो बिलॉंग कर दी सी गी, और वो बहुत हाई क्लास फैमिली सी, और दूसरा हो हिंदू रिलिजिन विच मैरिज नहीं करना चान्दे सी. पर माप्यों अशीर्वांदाल अखीर साड़ा व्या होया, मगर शादी दे दिन दो ही मैंनू परशान करना शुरू कर दिता गया. महज शादी दे तीन महिने बाद अधी राती मैंनू करोबार कर दिता गया. पर मेरे पती ने मेरा साथ दिता, दो मिने में पेके रही, वगर फेर हिममत रखी, दो मेने पेके रहे इन्तों बाद, आशी ही अपनी किरायते कमरे दे उपर अपनी ग्रस शुरू किती, बहुत संगहश्च किता, कई सालों साल मेनत किती, नाल नाल में जौब लब्बी, और बेंकिश लगन तो पहला मैं कोचिंग दिती, तांकि मैं कारखर चला सकां, क्योंकि मेरे हस्बेर नूँ ओस टाइम तो परिवार वो लो सिर्फ कुछ थोड़ी जी सेलरी दिती जान दी सीगी, ते खर्श कर देन वास्ते मैं नाल नौकरी शुरू कीती, नाल कार दीजे मेवा नाल मैं फिर अपनी पड़ाई स्टार्ट केती, दुबारा तो, दुबारा तो क्यों तुसी सोच होगे, क्योंकि ऐस शादी तो पहला मेरे सुसराल वाले वो लो एक शर्त रखी गई सी, वी साड़े खांदान विज कुडिया ने नौकरी करंदा रिवाज नहीं है, और मेर के लिए बहुत पीड़ा दायक सी, उस तबार जोनोरे ने सानुकरों काट दितता सी, सड़कते आगे सी एक तरा दे, उनना भोलो कुछ भी सिपोर्ट ने मिली, फिर मैं सोचा कि शायद काश वस टेम तर मैं एगल नामनी हुन दीते, आज मैं बैंकिज काम कर दी होई, पर आरेक दी अपनी स्टोरी हुन दी है, हार चेहरे दे पिछे अपनी कहानी हुन दी है, कहनु क्लर्क दी जौब कुछ में नहीं, पर मेरे वास्ते बहुत कुछ, क्योंकि मैं अपने पिता जी दा सपना साच कर रही थी, मेरे पिता जी चांदे सी, कि मैं पाड़के खूब होली होली मैं बेंक दे पिछ प्रमोशन लई, मैं ऑफिसर बनी और अज मैं मैं मैंनेजर थी पोस्ट अलाहबाद बेंक इज काम कर रही है, ऐस सदका सब रवदा ते मेरे सारे संगी साथियां दे अशीरवाद नाला, मैं एक चीज सिख लई सी, आसान कुछ भी नहीं है, त मैं जडतक मेरा हिंबत मेरा नाल सी, मैं हार बननन आँ तियारनी थी. ऐस दो रान मेरे हस्बें एक वेेड़ लौस कमपनी दा काम ही स्टार किता थी. जोध उन्होंनों ने काम स्टार किता थी, उन्होंनों मेरी सपोर्ट थी बहुत ज़रूरत पही। मैं अपनी स्वेर शाम दे जड़ी कोचिंग देरी सी, वो बंद करके, पूरा तयान अपने हस्बें डे बिजनस वाल लगाया, मतलब दिन विच मैं बैंक जान दी सी, स्वेर ते शाम मैं अपने पत्नी दरम निभान दी सी, ओना दे नाल पूरा ओना दी बिजनस से सपोर्ट क किती हो नाल, हार संडे लगाया, आसी जगा जगा सड़कते खड़े होके, कैंप्स लगाये ने, खंबया पे इस्टियार चिपकाये ने, पैंफ्लेट्स बंडे ने, ट्रैफिक लाइस लूप पर खड़े होके, और मैंनो कदी ऐसाब काम कर ची शरग नहीं आई, क्योंकि मै मैं एक जीवन संगिनी दा, फर्ज निवार रही सी, और उस टाइम ते मैं बैंकिच आफिसर सी, मेरे कई कोलीग्स मेंनो रस्टेश मिल दे सी, और पुछ दे सी, मैडम ये क्या कर रहे हो आप, मैं उनको प्रमोट करती थी, ये मेरे हजबन को आफिस है, प्लीज आईगे न लग गया होना था, मैं मैं मैंनेजर बन चुकी सी, मागर मेरे मैंनेजर बनन तो पहला पहला, मेरे हजबन टे मेरे विच कुछ प्राब्लम स्टार्ट हो गई है, मेरे समझ तो बाश सी, क्यों उन्हा दे बिहेवियर्स, ऐसब चेंज क्यों हो आ रही है, जेड़ा दफ्तर उन्हा ने खोल है आसी, एते मैं जरूर दसना चाहूंगी तो अनू, साधे कुल इनने पैसे ने सी हुंदे, वी आसी ओफिस टिककार, अलग-लग किराय दे ये, और साधा इसना था एक हॉल कमरा सी, उन्हें वीच एक कोना सी, जिते पड़्दयान आल पार्टिशन करके एक चोटा जा साधा बेड्रूम असी बनाया है सी, और जोदो उन्हें थे बहेविर चेंजे आल लगियां तो मैं हरान सी, कि आखिर मेरे कुल की कमी रह गई, कि क्यों है इस तरह बहेव कर रहे है, बहेव मतलब इनना रातना बाहर रहन लग गे, जेरा ओफिस में तिनका तिनक के बनाया सी गा, मेरे लिए मंदिर सी, तो दफ्तर नहीं सी ओना था, मेरे लिए मंदिर सी हो, मैं नू कह दिता गया वी तुसी यह न आया करो, तुसी कह रसमभालो, मैं शॉक्ट सी, मैं एक वरी उन्हों क्या वी, मैंने कहा आपका काम चल पड़ा एट अब मिरी जुरूर के पास थे कभी-कभी उन्होंने फोन करके बोलना कि आज मैं अपने मॉम-डाड के पास सोंगा उनके साथ मुवी का प्लान है डिनर का प्लान है तुम देख लेना क्या करना है मैं शौक थी यह क्या है मैंने अपनी पूरी जिन्देगी उसके लिए निकाल दी और वह ऐसे कैसे कर सकता है मेरे साथ आप अगर मेरे जगा होते आपको कैसा लगता जो पत्नी निष्ठा से अपनी पती के साथ जिन्देगी बिता रही है और पती बिल्खुल ही बेख़बर हो जाए उससे तो बहुत दर्द होती है यह दर्द बया नहीं किया जा सकता खेर यह चोटे-चोटे लडाई जग रहे जो हमारे चलते रहे पर मेरी समय से बाहर था कि उनके बहेवर में चेंजिस क्यूं आ रहे हैं एंडेन वन डाक डे करवा चौत के दिन वो मुझे छोड़कर हमेशा के लिए चले गए मुझे लगा कि वो अपने माबाप के घर पर कोई जवाब नहीं है जिस दफ्टर इच मैं रोज जान दी सी उथे जान लगया मेरे पैयर कंबल लगे क्योंकि वो परसन इतना हो गया सी मेरे लिए जिवे मैंनों जान दा ही नहीं है ऐसी व्या तो सथ सल पहले एक दूज़े नों जान दे सी और इस टेंटर सड़े व मिल्यां तम किया मेरी समझ तो बार सी और एक दिन अचानक मेरे पैरांथ हो जमीन खिस लगई जोदो मैंनों पता लगा कि मेरे पती उना दे ओफिस इची काम करन वाली एक लड़की ते नाल रहन लग गया ने मेरी दुनिया लुट चुकी सी बच्पन इच इनना कुछ दे 60 डिग्री चेंज फिर वी होंसला रख्या कोशिश कर दी रही बड़िया मनता मंगिया अज मे श्रीफ चद्दर चड़ा कि आई बाला जी गई बहुत जगार नाक रगड़िया कि मेरा प्यार रभा मेनू वापिस दिला दे पर हाले राब्दे इम्तिहान पूरे नहीं सी हो किसी नो कुछ पता नहीं कि एस पर्दे दे पिछे की कहानी चाल रही है एस सब कुछ में बड़ी हिम्मत नल कार रही इसी पर अंदरो में तुट चुकी सी और मेरा एदर्ध सब जादा मेरे पिताजी ने मैसूस किता मैं राब को लो मंगरी कुछ सी और ने खो कुछ लया और एक काले दिन मेरे पापा भी मेनू छोड़के चले गए मेनू एक कंधा चाईदा सिगा जिस्ते सिर राक के मैं रो सका पर नहीं आया और कोई भी नहीं आया मेरे ससुराल्चों बहुत मुश्किल होंदा है मेरे पिता जी कल्ले सी होना दा कोई प्राप एन भी नहीं सी एक कुड़ीदा पाजनठ करना एक पासे उन अदी पापाजी करे पए ने पता है उन्होंनों उसी शिम्शान काट लेके जा रहे हैं और दूसरे पासे सारे जिम्मेवारियां भी तो अडे सिरते ने आज पडोस वाले संगी साती स्टाफ नालता हुंदा है पर रिमेंबर लड़ाई तो अड़ी अपने ही हुंदी है कफन कि थे पेया है फूल कि थे पहे है कदो लजाना है की करना है इनना टुट चुके होंदे बावजूद मैं सारी जिम्मेवारी चक्की और अपने पिताजी दे पूरे अंतिम्रिती रिवाज ओना दा संस्कार में खुद किता मैं फर्स्ट कम्प्लेंट किती है अपने हस्बेंडे अगेंस्ट कि उना ने बिना डेवोर्स दे जो है एक दूसरी लड़की ना रह रहे है एंड यह तीन साल भी मेरे लिग काट नहीं सी तपस्या ऐसी तपस्या जित्थे जाओ थे एक्स्प्लॉइटेशन पुलिस कोल ज कमिशनर, ACP, SHO जगा, जगा, जगा मिल दी रही और जवाबिश की मिल दा सी बेटा एगल समझ लो लिव इन रिलेशन्शिप इस अलावड और मैं खाली मैं कली कदी मम्मी नूं हस्पिटल अजा रही हैं कदी बैंक संबाल रही हैं और कदी खचेरियां कदी पुलिस थाने ओ लोका नू शरम नहीं आई मैं एक गड़ी अपने हस्बन नू बर्ट दे ते गिफ्ट किती सी बहती दिलेदी वाला इंसान आया हो और मैंनू ता छड़के चला गया गड़ी ते होड समान अपने कोली रखी रख्या तिन साल किष्टा ओन या मैं दें दिरी तिन साल लगे पूलिस नू वापिस गड़ी मेरी करांते पर मैं भी हिम्मत नहीं हा ली सी मैं तैक आरला से उन्हों सबक सिखा के रहूंगी जंग जारी रही अखीर मैंनू अपने शेल तो बाहर निकलना प्या मैं एक बहुत ही शांती प्रसंद कुड़ी सी मगर जो तो मैं देख्या कि यह लोग एद्ना सिद्धे नहीं होंगे तै मैं एंजियो जनाल संपर्क करके अपने कुछ पडोसिया नू और स्टाफ नू न आओ नू माफ करन्दा क्योंकि ओह कुड़ी उन्दे बच्चरी मा बनन वाली से दो महीं ने चोना दबच्चा हुन वाला सी मेरे को बहुत अच्छा मौका सी होनू जेल दे अंदर करान्दा पिछोना दबच्चा हुन्दा मैं सोच्या भी मैं नहीं चान्दी जिस तरह मैं इन्हां दुख चेलिया है ओ बच्चा भी वड़ा होके जानने की मेरे पापा ने जड़े जेल्स समां काटके आये नहीं मैं हिमत रखी मैं माफी दित्ती हो ना नू और रसाड़ा डिबोस जड़ा म्यूचल कंसेंटनल हुन कोट्स अप्लाइड है स्वामे में वेका नंद मैं फांसी ते चूल जावाँ क्योंकि मेरे जिंदगी खतम हो चुकी सी दो शक्स सी एक मेरे हस्बेंट और मेरे पापा दोन्रों ही मेरी दुनिया सी और दोन्रों ही मेरे तो छिन चुके सी मगर मैं अथे अपनी पहचान बनाई और मैं आज भी अपनी अलग पहचान रखी है मैं निडर हां मैं क्रांती का रही हां लोग ड्रामेबास बोल दे इसनों मगर फिर वी मैं अपनी हर समाजिक परिवारिक हर जगा हर मुद्ध ता मैं खूल के अपनी आवाज उठानी है सही गलत है तो मैं उते बोलांगी क्यों नहीं बोला है मेरा जड़म सिधादीकार ह सिर्फ एसले मैं पिछे नहीं रह सकती कि मैं कुडियां लोग की सरकारी बैंकर दे पेपर भी देंदे है यहां होर भी गर्मेंट एक्जाम्स देंदे है किसी दा एक वरी नहीं क्लियर होया दूजी वरी टेम्टिस नहीं क्लियर होया लोग की हिमत हार के बैठ जान दे है प हो मैं पावे रोवा पावे कलपा मगर अगर दिन स्वेरे उठके और नहीं हिम्मत नालमा जिंदिगी ना मुकाबला करांगी और बिलकुल ने डर होके करो अपने जिनने तो अड़े दिमाग इस डर हे गेना और डर नू कर दो फाइट करो इस नू मैंनो हने तो डर लगदा स आया और मैं उन्हों एक कमफर्ट लाइब दे सकी मैंनो बहुत खुशी ऐस चीज दी ते कुडिया नू पढ़ाओ लिखाओ अगे वदाओ गवर्मेंट सेक्टर इस आओ और डट के उंदे विच रहो पूरी हिम्मत ना स्टड़ी करो एक गोलते फोकॉस करो तो अनू कोई नहीं हरा सक्दा कुडिया किसी तो पिछे नहीं है अपना डर दिमाग चो कर दो इस वीडियो बारे अपनी राए कॉमेंट सेक्शन विच सानु जस्तो हाथे आपने मित्रा नाल एव वीडियो शेर करना नापुलियो